वक्री एवं नीच अवस्था में गुरु, कहीं लाभ तो कहीं संघर्ष शुरू। नमस्कार, मैं astroguruma dr jyotijoshi सभी ज्योतिष प्रेमियों एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। पिछले चार भागों से हम वक्री गुरु महाराज के राशि परिवर्तन और राशियों पर पड़ने वाले उनके प्रभाव का अध्ययन करेंगे। पिछले भाग में हमने तुला और वृश्चिक पर पड़ने वाला प्रभाव अध्ययन किया। आज के भाग में हम अगली दो राशियां अर्थात धनु और मकर राशि पर पड़ने वाला प्रभाव का विश्लेषण करने जा रहे हैं। वर्तमान स्थिति में दो सबसे बड़े और महत्वपूर्ण ग्रह गुरु और शनि वक्री अवस्था में है। साथ ही गुरु महाराज 14 सितंबर को मकर राशि में प्रवेश कर नीचत्व प्राप्त करेंगे। वहां उपस्थित स्वराशि के शनि महाराज द्वारा उनका नीचत्व भंग होगा और नीच भंग राजयोग की निर्मित होगी। दो वक्री ग्रहों से निर्मित यह राजयोग बड़ा ही प्रभावशाली होगा। दोनों ग्रहों की अपनी अपनी विशेषताएं हैं, साथ ही दोनों धीमे ग्रह हैं, इसलिए वे लंबे समय तक एक ही राशि में विराजमान रहते हैं। गुरु महाराज को जो एक प्राकृतिक शुभ ग्रह है, मनुष्य जीवन के सबसे महत्वपूर्ण चीज़ों के वे कारक हैं। साथ ही शनि महाराज जो विश्व के न्यायाधीश के रूप में जाने जाते हैं। दोनों ग्रहों की वक्री अवस्था में युति बनना, उनसे नीचभंग राजयोग का निर्माण होना ज्योतिष की दृष्टि से यह अत्यंत महत्वपूर्ण घटना है। 14 सितंबर को गुरु महाराज मकर राशि में प्रवेश करेंगे। वहाँ उनकी शनि महाराज के साथ युति होगी और नीचभंग राजयोग भी होगा। गुरु महाराज 20 अक्टूबर तक वक्री अवस्था में रहेंगे और उसके बाद वे मार्गी होंगे। साथ ही 20 नवंबर को वे पुनश्च कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। यह पूरी घटना अत्यंत महत्वपूर्ण है। यदि आप इस घटना के महत्व को विस्तार से समझना चाहते हैं तो पहला वीडियो अवश्य देखें। आज के भाग में हम धनु और मकर राशि पर इस गोचर का क्या प्रभाव पड़ेगा, इसका विश्लेषण करेंगे। सभी राशियों का विश्लेषण यदि एक ही भाग में किया जाए तो वीडियो अत्यंत बड़ा हो जाता है, इसलिए हमने उसे कुल छह भागों में विभाजित किया है। अर्थात एक भाग में केवल दो राशियों का ही विश्लेषण होगा। जो लोग ज्योतिष का अध्ययन कर रहे हैं उन्हें इस गुरु परिवर्तन का सभी बारह राशियों पर पड़ने वाला प्रभाव समझना चाहिए। उनके लिए यह अत्यावश्यक है। साथ ही जो लोग ज्योतिष प्रेमी हैं उन्हें केवल अपनी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा यह समझना होता है।
उनके लिए भी हमने एक विशेष सुविधा उपलब्ध की है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में राशियों का समय दिया गया है, अर्थात राशि का नाम और उसके सामने समय दिया है। यदि आप वहाँ क्लिक करते हैं तो आप सीधे अपनी राशि तक पहुँच सकते हैं। अर्थात अन्य राशियों का फल सुने बिना आप केवल अपनी राशि का भविष्य समझ सकते हैं। इसलिए ज्योतिष प्रेमियों को इस सुविधा का लाभ उठाना चाहिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
धनु राशि की दृष्टि से विचार करें तो गुरु महाराज आपके कुटुंब स्थान में अर्थात मकर राशि में प्रवेश करने वाले हैं। मकर उनकी नीच राशि है, इसलिए वह नीच अवस्था को प्राप्त होंगे, लेकिन वहाँ उपस्थित स्वराशि के शनि महाराज द्वारा उनका नीचभंग होगा। फिर भी राशि स्वामी जब नीच अवस्था में होता है तो कहीं न कहीं संघर्ष का स्तर बढ़ जाता है। गुरु महाराज को वहाँ नीचभंग हो रहा है, इसलिए वे संघर्ष के बाद सफलता देंगे। अर्थात संघर्ष का कोई विकल्प नहीं है। यह आपको विशेष रूप से ध्यान में रखना होगा। आप पिछले दो तीन सालों से लगातार संघर्ष कर रहे हैं, जल्द ही उससे आप मुक्त होंगे, लेकिन एक बार फिर संघर्ष का समय है और संघर्ष के बाद बड़ी सफलता प्राप्त करने का भी है, क्योंकि कुटुंब स्थान में शनि और गुरु जैसे दो बड़े ग्रह उपस्थित हैं। जब कोई भी ग्रह वक्री अवस्था में होता है तो उसका चेष्टा बल बढ़ जाता है, उसके शुभ फल भी प्राप्त होते हैं। राशि स्वामी होने के कारण गुरु महाराज धनु राशि के लिए कारक ग्रह है। वे आपके प्रथम एवं चतुर्थ स्थान के स्वामी हैं, इसलिए उनका शुभ प्रभाव आपके व्यक्तित्व एवं वास्तु पर पड़ता है। वाहन सौख्य, मातृ सौख्य, इन सभी विषयों पर पड़ता है। इस अवधि में आपको अपने माता के स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। कुल मिलाकर गुरु महाराज का यह गोचर धनु राशि के लिए थोड़ा सा शुभ और साथ ही संघर्ष देने वाला है। धन एवं कुटुंब स्थान में होने वाला यह गोचर कहीं न कहीं पारिवारिक वृद्धि को सूचित कर रहा है, धन वृद्धि को भी सूचित कर रहा है। इससे पारिवारिक विकास भी होगा। द्वितीय स्थान से गुरु महाराज की पंचम दृष्टि आपके षष्ठ स्थान पर होगी। नतीजन आपको नौकरी में सफलता प्राप्त होगी। जो जातक पिछले कई दिनों से अच्छी नौकरी की खोज कर रहे थे उन्हें वह प्राप्त होगी।
जिनकी पदोन्नति से किसी कारण में देरी हुई है, उन्हें वह अचानक प्राप्त होगी। इस अवधि में ऐसे शुभ कार्य होने की संभावना अधिक है। इसके बाद गुरु महाराज की सप्तम दृष्टि आपके अष्टम स्थान पर होगी। इस अवधि में आपके जीवन साथी का वर्चस्व बढ़ा हुआ है, साथ ही ससुराल का भी वर्चस्व बढ़ेगा, लेकिन उन दोनों से आपको सहयोग प्राप्त होगा। घर में सुख शांति बनी रहेगी, लेकिन यदि आप अपने मानसिक तनाव को बढ़ने देंगे तो यह सौख्य प्राप्त नहीं होगा। इसलिए जीवन साथी के वर्चस्व को आप स्वीकार करें, वही आपके लिए लाभकारी होगा। कुछ दिनों के पश्चात यह स्थिति बदल जाएगी, क्योंकि धनु जातक अपने मूल स्वभाव के अनुसार स्वयं वर्चस्व प्रस्थापित करना चाहते हैं। आप उसे पुनश्च प्रस्थापित करेंगे, लेकिन अभी कुछ दिनों के लिए अपने जीवन साथी एवं ससुराल के वर्चस्व को स्वीकार करें, वही आपके लिए लाभकारी रहेगा। साथ ही इस अवधि में आपके जीवन साथी का कर्तृत्व प्रचंड बढ़ेगा। जिस क्षेत्र में आपका जीवन साथी कार्यरत है उसमें उसकी उन्नति होगी, उसका आनंद आप अवश्य लें, जिससे जीवन साथी का आनंद दोगुना हो जाएगा। इसके बाद गुरु महाराज की नवम दृष्टि आपके दशम स्थान पर होगी। इससे व्यापार व्यवसाय में वृद्धि होगी। आपके दशम भाव में रवि, मंगल, बुध जैसे तीनों ग्रह विराजमान है और गुरु महाराज की शुभ दृष्टि उन पर होगी। संक्षेप में इस गोचर का विचार करें तो गुरु महाराज प्रथम और चतुर्थ जो उनके स्वयं के स्थान है, द्वितीय स्थान जहाँ वे अब विराजमान होंगे, साथ ही षष्ठ, अष्टम और दशम स्थान जहाँ उनकी दृष्टि होंगी और राहु, रवि, मंगल, बुध ग्रह जैसे सभी ग्रहों की शुभता वे वृद्धिगत करेंगे, जो आपके लिए कई मायनों में लाभकारी सिद्ध होगा।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
मकर राशि। मकर राशि की दृष्टि से विचार करें तो गुरु महाराज आपके परिश्रम एवं व्यय स्थान के स्वामी हैं, अर्थात आपके पास श्रम और व्यय दोनों विभाग का कारकत्व है, इसलिए वे मकर राशि के लिए कारक ग्रह नहीं है। ऐसा अकारक ग्रह जब आपकी राशि में विराजमान होगा, साथ ही वह नीच अवस्था में भी होगा, लेकिन वहाँ उपस्थित आपके राशि स्वामी शनि महाराज द्वारा उनका नीचभंग होगा। कुल मिलाकर जो ग्रह स्थिति बनेगी वह अत्यंत महत्वपूर्ण होगी। प्रथम स्थान में आने वाले गुरु महाराज की अपनी स्वतंत्र विशेषता होती है।
जब वे प्रथम स्थान में आते हैं तो उनकी वह स्थिति अत्यंत महत्वपूर्ण मानी जाती है, क्योंकि गुरु के स्थान से उनकी दृष्टि महत्वपूर्ण होती है। गुरु महाराज के दृष्टि को अमृत समान माना जाता है। उस अनुसार प्रथम स्थान से गुरु महाराज की दृष्टि पंचम, सप्तम और भाग्य स्थान पर होगी। पंचम वह स्थान होता है जो शिक्षा, संतति, प्रेम का प्रतिनिधित्व करता है। इष्ट देव के आशीर्वाद भी यही से देखे जाते हैं। आपको उसका पूरा लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि भले ही गुरु महाराज नीच अवस्था में है, लेकिन शनि महाराज द्वारा उनका नीचभंग होगा। जब किसी ग्रह का नीचभंग होता है तो कैसे परिणाम देता है? तो उससे शुभ परिणाम प्राप्त होते हैं, लेकिन उसके लिए संघर्ष अनिवार्य है। अर्थात शिक्षा में सफलता, संतति से आपको अच्छा सहयोग प्राप्त होगा। केवल शुरुआत में आपकी बातों को वे थोड़ा अनदेखा कर सकते हैं, लेकिन वे सफलता भी प्राप्त करेंगे और वह आपके लिए अत्यधिक आनंद का क्षण होगा। इष्ट देव की कृपा आप पर बनी रहेगी। इस प्रकार शिक्षा, संतति, प्रेम, इन तीनों क्षेत्रों में आपको संघर्ष के बाद सफलता प्राप्त होगी। जो जातक शिक्षा के लिए विदेश जाना चाहते हैं उनके लिए वैसे योग बनेंगे और वे लाभकारी सिद्ध होंगे, क्योंकि विदेश में शिक्षा के साथ साथ आपको पार्ट टाइम नौकरी भी मिल सकती है। इससे आपको लाभ की प्राप्ति होगी, क्योंकि मूल रूप से आपकी राशि परिश्रम के लिए जानी जाती है। राशि स्वामी राशि में ही विराजमान है और गुरु महाराज की दृष्टि पंचम स्थान पर पड़ रही है। गुरु महाराज आपके राशि के लिए तृतीयेश एवं व्ययेश है। उनके कारकत्व का विचार करें तो जातक शिक्षा के लिए विदेश जाना चाहता है और उनके लिए यह अत्यंत सुंदर अवधि है। एक ओर जीवन साथी से थोड़ी अनबन होगी और दूसरी ओर मेल मिलाप भी होगा। सामान्य रूप से दो ढाई महीने का यह अवधि है, वह 14 सितंबर से 20 नवंबर तक रहेगा। ऐसी स्थिति में धैर्यपूर्वक आपको मार्गक्रमण करना होगा। व्यापार में वृद्धि के कई अवसर आएंगे, आपको उनका सदुपयोग करना चाहिए, क्योंकि इस अवधि में आपके दशम स्थान से शुक्र ग्रह द्वारा मालव्य राजयोग की निर्मित हो रही है।
कुल मिलाकर यह राजयोग कारक स्थिति है। स्वराशि का बुध आपके भाग्य स्थान में विराजमान है, अर्थात भाग्येश भाग्य स्थान में विराजमान है। इसे हम अत्यंत शुभ स्थिति कह सकते हैं। लेकिन इसके पीछे जो महत्वपूर्ण केंद्र बिंदु है वह गुरु महाराज है। वे आपकी राशि में नीच अवस्था में विराजमान है। वहाँ उनका नीचभंग हो रहा है। यह नीचभंग हुआ ग्रह आपके भाग्य में वृद्धि देगा, पंचम स्थान में सौख्य देगा, सप्तम स्थान में सौख्य देगा, जीवन के कई क्षेत्रों में सफलता एवं लाभ प्रदान करेगा, लेकिन संघर्ष के बाद ही आप उसे प्राप्त करेंगे। लगभग दो ढाई महीने का यह अवधि है। 20 नवंबर को गुरु महाराज कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और वहाँ से प्रभाव की दिशा बदल जाएगी। वो भी हम आपको सही समय पर अवश्य बताएंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।